अगर आप ईटीएफ की मदद से रेगुलर इनकम कमाना चाहते हैं तब ये वीडियो खास आपके लिए ही है, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं एक यूनिक और बहुत ही आसान etf trading strategy के बारे में, जिसका नाम है three day low high trading method. अगर आपने इस etf trading strategy को सही ढंग से सीख लिया तब आप डेली बेसिस पर एक से तीन परसेंट तक के रिटर्न्स बना सकते हैं। मैंने इस trading strategy को तकरीबन एक साल तक बैक टेस्ट किया है और उसके रिजल्ट भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, इसीलिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। तो अगर हम three day low high method के बारे में बात करें तब आपको इसमें सत्तर से अस्सी परसेंट तक की एक्यूरेसी मिल जाती है अगर आप इसे बिल्कुल सही ढंग से अप्लाई करते हैं। इस तरीके को यूज करके आप शुरू-शुरू में तो एक हफ्ते में दो से तीन दिन, फिर धीरे-धीरे करके डेली बेसिस पर इनकम जनरेट कर सकते हैं। पर हाँ, इसके लिए आपको इस वीडियो को ध्यान से देखना होगा और रूल्स को सही से अप्लाई करना होगा। यहाँ पर एक चीज है जो ध्यान में रखनी है कि आप ऐसे ही कोई भी ईटीएफ को लेकर के ट्रेड नहीं कर सकते हैं। किसी भी ईटीएफ को trading करने से पहले आपको ये देखना होगा कि उस ईटीएफ का एवरेज daily trading वॉल्यूम पांच लाख से ऊपर का ही हो। जितना अधिक वॉल्यूम होगा उतना ही बढ़िया है। आपको बता दूं कि इस trading मेथड को आप दोनों तरह से यूज कर सकते हैं, चाहे तो ईटीएफ गिर रहा हो या फिर बढ़ रहा हो, आपको दोनों ओर से ही प्रॉफिट होगा। पर इस वीडियो में हम केवल थ्री डे लो मेथड के बारे में ही बात करने वाले हैं। मैं आपको इस etf trading के अपने बैक टेस्ट के रिजल्ट्स दिखाता हूं। मैंने यहां पर आपको दिखाने के लिए सिलेक्टेड ट्रेड्स ही लिए हैं, पर पिछले एक साल में अगर मेरी एक्यूरेसी की बात करूं तब वह तकरीबन सत्तर परसेंट तक रही है, यानी मेरे हर दस ट्रेड्स में से सात ट्रेड्स प्रॉफिटेबल रहे हैं। पर प्रैक्टिस से वह आगे और भी सुधर जाएंगे, ऐसा मेरा मानना है। तो मैंने यहाँ पर बैंक बीस के चार ट्रेड्स दिखाए हैं वॉल्यूम के साथ में। आप यहाँ पर देखिए कि इसमें एक लॉस, दो प्रॉफिट की पोजीशन है और एक ट्रेड अभी भी ओपन है। तो देखते हैं कि सोमवार को क्या होता है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा होल्डिंग पीरियड दो दिन से लेकर के दस दिनों तक रहा है। अब आप सोच रहे होंगे कि यहाँ तो डेली पैसा कमाने की बात हो रही थी, तो मैं आपको बता दूं कि उसके बारे में मैं इस वीडियो के अंत में बताऊंगा। इस बैक टेस्ट रिजल्ट में आप देख सकते हैं कि जब मैंने प्रॉफिट बुक किया तब ईटीएफ की वैल्यू और ऊपर भी गई थी, पर यहाँ पर हमें अपने trading रूल से ही चिपक करके रहना होगा, क्योंकि trading रूल से ही चलता है, फीलिंग से नहीं। फिर देखिए ये दो ट्रेड्स हैं निफ्टी बीस की, जहां पर आप देख सकते हैं कि मैंने पहले में वन पॉइंट वन परसेंट का प्रॉफिट लिया दो दिनों में, फिर एक हाल ही की ट्रेड है जिसमें मैंने एक दिन में ही पॉइंट सेवन फाइव परसेंट का प्रॉफिट लिया। कुल मिलाकर के मुझे यह कहना है कि मैंने इस etf trading strategy की backtesting करी है और इसमें ऑन एन एवरेज एक से तीन परसेंट का प्रॉफिट भी बनाया है। अब अगर आप सोच रहे हैं कि प्रॉफिट के लिए यहाँ पर तीन से पांच दिनों तक होल्ड करना पड़ रहा है, तब डेली इनकम करने वाली स्ट्रेटजी मैं आपको इस वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। अब आप बहुत ही ध्यान से इस etf trading strategy के नियमों को समझ लें। आप चाहे तो इस स्लाइड का स्क्रीनशॉट भी लेकर के रख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको जिस ईटीएफ में ट्रेड करना है उसका एक दिन का कैंडलस्टिक चार्ट ले लें, फिर उस चार्ट पर 5 डे और 200 डेज का मूविंग एवरेज प्लॉट कर लें। देखिए, अगर कोई Technical Analysis सीखना चाहता है तब आप मेरे ब्लॉग पर जरूर Visit करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। यहाँ पर पूरी Technical Analysis Masterclass आपके लिए बिल्कुल फ्री है और आप इसके बेसिक्स बहुत ही सरल भाषा में सीख सकते हैं। तो मैंने आपको बताया कि आप 5 और 200 डेज का मूविंग एवरेज चार्ट पर प्लॉट कर लें। अब आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि जो भी ETF trading के लिए लेने वाले हैं आप, वह अभी 200 डेज के मूविंग एवरेज से ऊपर ही चल रहा हो। अब मान लें कि आज वो दिन है जब आपको ETF बाई करना है, तब ध्यान रहे कि इस समय वह 5 डे के मूविंग एवरेज से नीचे ट्रेड कर रहा हो। यह है सबसे पहला चेक। दूसरा चेक है आज से 2 दिन पहले का जो ETF का हाई लो है वह उसके एक दिन पहले के हाई लो से कम ही रहना चाहिए। फिर बीते हुए कल का ETF का हाई लो 2 दिन पहले वाले हाई लो से कम होना चाहिए। अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं तब आगे इसे चार्ट पर देखने से आसानी से समझ जाएँगे। मैं आपको फिर से बताता हूं। मान लें आज आपने देखा कि ETF का जो डे हाई और लो है वह पिछले दिन के हाई लो से कम है, यानी लोअर हाई लोअर लो, जो डाउन का संकेत होता है। अब आपको अगले दिन का वेट करना है और फिर अगर अगले दिन भी पिछले दिन से लोअर हाई और लोअर लो बनता है तब एक दिन और वेट करना है। अब अगर तीसरे दिन, यानी मान लें आज पिछले दिन से भी लोअर हाई और लोअर लो बना और वह 5 दिन के मूविंग एवरेज से कम है, तब आप क्लोजिंग के समय एंट्री मार लें, यानी लगभग सवा तीन या साढ़े तीन बजे जब मार्केट बंद होने वाला हो। अब आप एंट्री तो कर लिए, तो एग्जिट कैसे करना है? तो इस etf trading strategy में एग्जिट करने के लिए आपको इंतजार करना होगा कि कब प्राइस 5 डे के मूविंग एवरेज से ऊपर आता है। बस जैसे ही ETF का प्राइस 5 डे मूविंग एवरेज से ऊपर जाता है, आपको एग्जिट ले लेना है बिना कुछ सोचे हुए और फिर अगले ट्रेड में लग जाना है। यहाँ पर मैं समझ रहा हूं कि आपके कई क्वेश्चन भी होंगे इस पर। आइए कुछ सवालों को समझें। क्या हो अगर ETF में एंट्री करने के बाद भी अगले दिन भी और उसके अगले दिन भी लोअर लो और लोअर लो लगता ही रहे? हाँ, तो उसका भी एक रूल है। मान लें ETF खरीदने के अगले दिन भी वो और डाउन जाता है, तब आप एवरेज करें। फिर ऐसा आप दूसरे और तीसरे दिन भी कर सकते हैं। पर हाँ, अगर ये चौथे दिन भी डाउन जाता है तब आपको एग्जिट लेना होगा और लॉस बुक करना होगा। पर मेरा यहाँ पर एक ऑब्जर्वेशन है कि ETF जो होते हैं वह स्टॉक्स के जैसे नहीं होते और इनमें ढेर सारे स्टॉक्स का कलेक्शन होता है। इसलिए अगर कोई स्टॉक 25 से 30% भी गिर जाता है तब वह ETF बमुश्किल 2 से 3% से अधिक नहीं गिरता है और वह जल्दी रिकवर भी हो जाता है। इसका मतलब etf trading में पहले से ही एक लेयर ऑफ सेफ्टी मौजूद है। तो यहाँ पर आपको स्ट्रिक्टली रूल्स को फॉलो करना होगा। अब आप पूछ सकते हैं कि क्या कोई स्टॉप लॉस भी लगाना होगा? देखिए, मैंने अभी तक तो इस स्ट्रेटजी में बिना स्टॉप लॉस लगाए ही काम किया है। वैसे स्टॉक्स में काफी मूवमेंट होती है, इसलिए वहां स्टॉप लॉस लगाना जरूरी होता है, पर अगर आप चाहें तब इसे etf trading में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर मान लें आपका ETF बढ़ता जा रहा है और उसका प्राइस 5 डे मूविंग एवरेज के ऊपर जाता है, तब आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस भी यूज कर सकते हैं, जिसे आप और अधिक प्रॉफिट बना सकें।
अब आइए इस etf trading strategy का प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन देखते हैं। आपके सामने है बैंक बीस trading strategy के लिए वन डे का चार्ट। यहाँ पर यह नीली वाली लाइन है फाइव डे मूविंग एवरेज और 200 डेज का मूविंग एवरेज नहीं दिखाया गया है, पर यह बैंक बीस 200 डेज के मूविंग एवरेज से ऊपर ही ट्रेड कर रहा है। अब आप यहाँ पर यह कैंडल देखिए, जहां पर इसका दिन का हाई और लो इसके पिछले दिन के हाई और लो से कम है और ये फाइव डे के मूविंग एवरेज से नीचे भी बंद हुआ है। अब आप इसे अगले दिन भी वॉच करें। आपने देखा कि अगले दिन भी ये अपने पिछले हाई लो से नीचे ही गया, तब फिर इसे तीसरे दिन के लिए रखें। अब तीसरे दिन भी इसने लोअर हाई और लोअर लो बनाया, तब बस आप इसमें यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं क्लोजिंग के समय। अब अगले ही दिन आप चाहे तो इसे बेच सकते हैं, पर इसकी क्लोजिंग अभी भी फाइव डे के मूविंग एवरेज से नीचे है, तब आप वेट कर सकते हैं। यहाँ पर आप एवरेज नहीं करेंगे क्योंकि इसका लो अपने पिछले लो से हाई है, समझे? तो आप दो से तीन ट्रेड्स तक वेट करें और यहाँ पर कहीं भी एग्जिट ले लें तो आप तीन से चार दिनों में ही प्रॉफिट कमा लेंगे। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ आ गया होगा। अब आप यहां देखें, ये मेरी बैंक बीस की ईटीएफ ट्रेड अभी ओपन ही है और देखते हैं कि मंडे को क्या होता है, क्योंकि ये वीडियो मैं संडे को रिकॉर्ड कर रहा हूं। तो फिर तीसरे दिन यानी यहां पर मैंने इस बैंक बीस को खरीद लिया, पर अगले दिन ये हायर हाई तो गया पर लोअर लो भी गया, इसलिए मैंने एवरेज किया। फिर अगले दिन और लोअर लो, तो दूसरे दिन भी एवरेज किया। अब देखते हैं कि मंडे को ये ईटीएफ कहाँ जाता है। तो आप इस यूनिक etf trading strategy को प्रैक्टिस करें और रेगुलर इनकम बनाएं। और अगर आप धीरे-धीरे चार से पांच ईटीएफ में ऐसे ही trading शुरू करेंगे तो डेली बेसिस पर प्रॉफिट भी बना सकते हैं। आपको बस सभी ईटीएफ में थ्री डेज लो वाली स्ट्रेटजी अप्लाई करनी है। अब अगर आप trading के अलावा ईटीएफ इन्वेस्टिंग में भी इंटरेस्टेड हैं, तब उसके लिए देखें best etf to invest वाली यह वीडियो।